नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Jharkhand को दी कई सौगात। 26 मई 2022 को नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री बने आठ साल हो गए हैं। इस आठ साल में पीएम मोदी ने Jharkhand को भी कई सौगात दी है। इसके तहत जहां प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत Jharkhand में सत्रह सौ चौवन किलोमीटर लंबी सड़क बनाने की परियोजना को स्वीकृति दी गई, वहीं Jharkhand नए विधानसभा भवन का उद्घाटन, प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना, खुदरा व्यापारी दुकानदार एवं स्वरोजगार पेंशन योजना, जनजातीय बहुल इलाकों में चार सौ बासठ एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय, साहिबगंज में मल्टी मॉडल टर्मिनल, Jharkhand का नया सचिवालय भवन का शिलान्यास हुआ है। बता दें, पीएम मोदी के कार्यकाल में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत राज्य में सत्रह सौ चौवन किलोमीटर लंबी सड़क बनाने की स्वीकृति मिली। इसका उद्देश्य नक्सल प्रभावित क्षेत्रों के साथ साथ ग्रामीण इलाकों में सड़कों को जोड़ना है, ताकि ग्रामीणों को आवागमन में परेशानी से निजात मिले। इस पर करीब चौदह सौ करोड़ रुपए खर्च हो रहे हैं। Jharkhand में सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ और टर्फ लाइन के असर के चलते गुरुवार दोपहर बाद राज्य के कई इलाकों में मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ हल्की बारिश हुई है। मौसम केंद्र के अनुसार दिन में चतरा, हजारीबाग, कोडरमा, गुमला, खूंटी, मेदिनीनगर, गिरिडीह, सिमडेगा और पश्चिमी सिंहभूम में कुछ जगहों पर 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा चली है। इस दौरान मेघ गर्जन और वज्रपात भी हुआ। पिछले 24 घंटे के अंदर गोड्डा में एक स्थान, बोआरीजोर में सबसे अधिक अड़तीस पॉइंट चार किलोमीटर बारिश रिकॉर्ड किया गया है। आम लोगों के लिए Ranchi में खुल गया तारामंडल। कोरोना के कारण बंद Ranchi के चिरौंदी स्थित वराहमिहिर तारामंडल को एक बार फिर से आम लोगों के लिए खोल दिया गया है। तारामंडल में चार शो चलाया जा रहा है। पहला शो दिन के साढ़े ग्यारह बजे से, दूसरा शो डेढ़ बजे, वहीं तीसरा शो तीन बजे और चौथा शो चार बजे से शुरू हो रहा है। रविवार व आम छुट्टी के दिन अतिरिक्त शो दिन के साढ़े बारह बजे से चलाया जा रहा है। बता दें, इसके लिए टिकट प्राइस बीस रुपये से लेकर पचास रुपये तक है। स्कूली बच्चों से लेकर वयस्कों तक के लिए अलग अलग रेट निर्धारित हैं। हालांकि साइंस सेंटर अभी आम लोगों के लिए बंद है, जिसके जीर्णोद्धार का कार्य चल रहा है। Jharkhand पंचायत चुनाव के चौथे चरण की वोटिंग आज। Jharkhand पंचायत चुनाव के चौथे और अंतिम चरण की वोटिंग शुक्रवार 27 मई 2022 को है। इसको लेकर मतदान कर्मी अपने अपने बूथों की ओर रवाना हो गए हैं। राज्य के 23 जिलों के बहत्तर प्रखंड स्थित बारह सौ निन्यानवे पंचायतों में चुनाव होगा।
इसके लिए पंद्रह हज़ार आठ सौ पचहत्तर मतदान केंद्र बनाए गए हैं, जहां जिला परिषद सदस्य के एक सौ अंठावन, मुखिया के बारह सौ तिरानवे, पंचायत समिति सदस्य के ग्यारह सौ उनचास और वार्ड सदस्य के चौरासी सौ इक्यानवे पदों के लिए मतदान होगा। इसके तहत जिला परिषद सदस्य के लिए एक हज़ार अट्ठाईस, मुखिया के लिए सात हज़ार नौ सौ सतासी, पंचायत समिति सदस्य के लिए पाँच हज़ार पाँच सौ सतासी और वार्ड सदस्य के लिए बीस हज़ार नौ सौ दो प्रत्याशी, यानी कि कुल पैंतीस हज़ार पाँच सौ चार प्रत्याशियों की किस्मत का फैसला अंठावन लाख सोलह हज़ार नौ सौ छियालीस मतदाता करेंगे। सीएम हेमंत सोरेन ने ईडी पर साधा निशाना। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि झारखंड में कुछ दिनों से ईडी की कार्रवाई चल रही है। यहां ईडी की कार्रवाई कम, प्रचार ज़्यादा हो रहा है। ईडी कार्रवाई के बदले अखबार और मीडिया की भूमिका में ज़्यादा नजर आ रहा है। अब तक क्या परिणाम निकला यह ईडी को बताना चाहिए। ईडी ने अब तक एक भी प्रेस ब्रीफिंग नहीं किया है। ईडी की कार्रवाई राज्य के विकास की गति को रोकने का प्रयास है। राज्य सरकार जनहित पर काम करती रहेगी। श्री सोरेन निजी नर्सिंग होम में इलाजरत पूर्व मंत्री यदुनाथ बास्के से मिलने के बाद मऊ भंडार डीबी में पत्रकारों से बात कर रहे थे। देवघर एयरपोर्ट पूरी तरह तैयार। श्रावणी मेला से पहले हवाई सेवा शुरू करने के लिए देवघर एयरपोर्ट पूरी तरह से तैयार है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन संजीव कुमार ने गुरुवार को देवघर एयरपोर्ट के सिविल और टेक्निकल वर्क का पूरी तरह से निरीक्षण कर संतुष्टि जताई है। उन्होंने एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के बोर्ड मेंबर समेत अथॉरिटी के अधिकारियों के साथ बैठक कर एयरपोर्ट में छोटे छोटे कार्यों को जल्द पूरा करने को कहा है। साथ ही राज्य सरकार के अधिकारियों से एयरपोर्ट के अप्रोच रोड को भी अगले पंद्रह दिनों में पूरी तरह तैयार करने का सुझाव दिया है। Sub junior national boxing championship Jharkhand के खेल प्रेमियों के लिए खुशखबरी है। बता दें कर्नाटक के बेलारी में चल रहे sub junior national boxing championship में झारखंड के शिवम दुबे व अनीश सिंह ने शानदार प्रदर्शन किया है और दो पदक पक्के कर दिए हैं। पैंतीस सैंतीस किलो भार वर्ग में अनीश कुमार सिंह ने बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए फाइनल में अपनी जगह पक्की कर ली है। गुरुवार को फाइनल में अनीश का सामना सर्विसेज के खिलाड़ी से हुआ। सेमीफाइनल में अनीश सिन्हा ने दिल्ली के बॉक्सर को मात दी है। झारखंड से बिजली संकट होगा दूर। झारखंड के रामगढ़ जिले के पतरातू में पीवीयूएनएल पावर प्लांट का निर्माण किया जा रहा है। ग्यारह हजार पाँच सौ करोड़ की लागत से 2018 से कार्य शुरू हुआ है। इस प्लांट का निर्माण 2022 तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया था, परंतु कोरोना के कारण पूरी नहीं किया जा सका, जो 2024 में उत्पादन शुरू होगा।
पहले फेज में 2400 मेगावाट बिजली का उत्पादन होगा। इस प्लांट के निर्माण के बाद Jharkhand बिजली के क्षेत्र में आत्मनिर्भर हो जाएगा। इसके साथ ही रोजगार के अवसर भी बढ़ेंगे। आपको बता दें कि यहाँ दो चरणों में 4000 मेगावाट उत्पादन क्षमता का पावर प्लांट स्थापित करना है। वर्ष 2018 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसकी आधारशिला रखी थी। एसोसिएशन के सचिव विपिन के आवास पर सीआईडी। राष्ट्रीय खेल घोटाला मामले में सीबीआई की टीम गुरुवार को बोकारो के सेक्टर आठ सी स्थित Jharkhand कबड्डी एसोसिएशन के सचिव व बोकारो ओलंपिक एसोसिएशन के अध्यक्ष विपिन कुमार सिंह के आवास पर पहुँची। सीबीआई के अधिकारियों को छापेमारी के दौरान कई दस्तावेज मिले हैं। इसे सीबीआई ने जब्त कर लिया है। सूत्रों के मुताबिक उनके घर से सीबीआई की टीम ने कई एलआईसी आवास के एग्रीमेंट पेपर एवं कुछ बैंकों के कागजात जब्त किए हैं। आपको बता दें कि सीबीआई की टीम ने रांची में Jharkhand के पूर्व मंत्री व कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की के आवास पर छापेमारी भी की है। निशिकांत दुबे ने कहा, इनके मोबाइल में बेहयाई की गंदी तस्वीरें। Jharkhand की खान उद्योग सचिव आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल की गिरफ्तारी के बाद से इस प्रकरण में बेहद मुखर रहे भाजपा सांसद निशिकांत दुबे ने अपने ट्वीट से एक बार फिर सबको हिला दिया है। निशिकांत ने कहा है कि Jharkhand में हाल के दिनों में ईडी की छापेमारी में जब्त किए गए मोबाइल से बेहयाई की गंदी तस्वीरें मिली है। इनके व्हाट्सएप चैट में अयासी के ढेर सारे प्रमाण देखे गए हैं। हेमंत सोरेन की सीबीआई जांच। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खान लीज और सेल कंपनियों की सीबीआई जांच के मामले को Jharkhand हाईकोर्ट ने राज्य हित और न्याय हित का मामला बताया है। इस मामले में Jharkhand हाई कोर्ट एक जून को अहम सुनवाई करने जा रहा है। इससे पहले Jharkhand सरकार ने एक महीने तक सुनवाई टालने की मांग की, जिसे अदालत ने कड़ी टिप्पणी करते हुए खारिज कर दिया है और सभी पक्षों को अपना अंतिम जवाब इकतीस मई तक दाखिल करने का आदेश दिया है। बता दें, राज्य सरकार की ओर से याचिका की वैधता पर सवाल उठाने पर अदालत ने सीधे सीधे कहा है कि न्याय और राज्य के हित में यह मामला विशेष तौर पर वोकेशन कोर्ट में सुना जा रहा है। कीड़े मकोड़े से पूजा सिंघल का जीना हराम। भ्रष्टाचार के संगीन मामलों में जेल भेजी गई आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल जेल का खाना नहीं खा रही है। गुरुवार को उसने जेल के पेड कैंटीन से खरीद कर खाना खाया। इस बीच पूजा सिंघल को बेचैनी की शिकायत हुई है, तब डॉक्टरों ने उनकी जांच की। मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में जेल में बंद Jharkhand की निलंबित खान सचिव आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल की जेल की सजा मुश्किलों के बीच कट रही है। उन्हें नींद नहीं आ रही, इससे वह बेचैन है। पूरी रात बैठी रही, अपने कमरे में टहलती रही। कुछ देर टहल कर सोने के बावजूद उन्हें नींद नहीं आ रही है।
मलेशिया में फंसे Jharkhand के आठ मजदूर। मलेशिया में फंसे Jharkhand के तीन जिलों गिरिडीह, हजारीबाग और बोकारो के 22 मजदूरों की Jharkhand वापसी विभिन्न चरणों में हो चुकी है। अब वहाँ आठ मजदूर अभी भी फंसे हुए हैं। राज्य प्रवासी नियंत्रण कक्ष उनकी वापसी को लेकर लगातार मलेशिया में हाई कमीशन ऑफ इंडिया के अधिकारियों के संपर्क में है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर अब तक दो चरणों में मजदूरों की वापसी हुई है। रघुवर व नकवी में कौन जाएगा राज्यसभा, उनतीस मई को घोषणा। Jharkhand में राज्यसभा चुनाव को लेकर किसी भी राजनीतिक दल ने अब तक अपने पत्ते नहीं खोले हैं। कांग्रेस और झामुमो में जहां मान मनोबल का दौर जारी है, तो वहीं भाजपा में फिलहाल बायोडाटा ही सहेजे जा रहे हैं। माना जा रहा है कि भाजपा उनतीस मई को प्रत्याशी की घोषणा कर सकती है। पार्टी प्रत्याशी 30 या 31 मई को विधानसभा में नामांकन दाखिल करेंगे। इधर एनडीए के साझेदारी आजसू ने भी अब तक अपने पत्ते नहीं खोले हैं, लेकिन यह तय माना जा रहा है कि आजसू हमेशा की तरह भाजपा के साथ ही जाएगी। तीन राज्यों में सीबीआई का छापा। Jharkhand के बहुचर्चित चौंतीसवां राष्ट्रीय खेल घोटाले का अनुसंधान कर रही सीबीआई की पटना स्थित भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम में तीन राज्यों के सोलह ठिकानों पर सीबीआई के अधिकारियों ने गुरुवार की सुबह एक साथ दस्तक दी है। इनमें Jharkhand के रांची, धनबाद, बोकारो, गोड्डा व dumka जिले, बिहार में पटना व दिल्ली स्थित ठिकाने शामिल हैं। सभी ठिकाने पूर्व मंत्री बंधु तिर्की, राष्ट्रीय खेल आयोजन समिति के तत्कालीन कार्यकारी अध्यक्ष सह पूर्व सांसद आर के आनंद, Jharkhand के तत्कालीन खेल निदेशक पीसी मिश्रा, तत्कालीन संगठन सचिव एस एम हाशमी और Jharkhand ओलंपिक एसोसिएशन के तत्कालीन कोषाध्यक्ष मधुकांत पाठक व उनके सहयोगियों से संबंधित हैं। इस छापेमारी में सीबीआई को कई महत्वपूर्ण दस्तावेज मिले हैं, जिसकी समीक्षा चल रही है। धन्यवाद।